हालो एवरीवान येस दिस इस सोविन सर बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खुब सुरत से सेशन में जिसका नाम है most important question answer series इस series के अंदर एक और चमचमाता हुआ question है आपके सामने जो पता नहीं कितनी बार पुछा गया है चलो देखते हैं यार कितनी बार आई आई है तो भाई question क्या है define cryoscopic constant derive the relation between elevation of boiling point and molar mass of a solute क्या बात है October 2014 में July 2017 July 2018 September 2021 ये Corona वाला period था बच्चा इसलिए exam September होई थी क्या बाद है बहुत बार पुछा गया मतलब यह तो और ऐसा ही question एक था और उसका भी मुलार मास और फ्रिजी पॉइंट डिपरेशन को पर रिलेशन जो होता है वो भी काफी इंपॉइंट ने कई बार इसाम में आ चुका है यह दोनों question में से एक question exam में आने के chances बहुत जादा रहेंगे इस साल भी अगर आप बोर्ड एक्जाम देने वाले हो यह दोनों ही question के practice जम के कर ले ना ठीक है चलिए शुरू करते हैं इस question को क्या होता है और इसका definition कैसे लिखेंगे साथ में इसको जो रिलेशन पूछा गया है वो क्या होगा अचलिया शुरू करते हैं सबसे पहले समझने कोशिश्च करते हैं क्राई ओ स्कोपिक जो कॉंस्टेंट वो क्या है वोट इस क्राई उसकोपिक कॉंस्टेंट इसको अगर मैं इसको हटा दू तो डिल्टा टी अफ जो होता है अगर मैं एम की जगब पे वन ले लिया इसका मतलब यह है कि डिल्टा टी अफ मेरा के अफ के बराबर है और इसी को हम बोलेंगे यजो के अफ डान क Keeping our क्राई ऑस कोपिक अंटेंड है यह क्या है मेरा क्राइसकोपिक और우드 कॉनस्टेंड है मतलब शरॅःड आप्जिए कहना चाह रहे हो एक जो क्राई उसकोपिक जो आपका आप परका और कहीनEC locks बोलते हैं कि फ्रेजिंग पॉइंट डिप्रेशन के बराबर होता है प्रोवाइड रैट कि उसमें मॉलालिटी वन हनी चाहिए व्मारा डेफिशन बन जाएगा रायो स्कॉपिक कॉंस्टेंट क्रायो स्कॉपिक कॉंस्टेंट जाल कि इस नाम उत्च 네वर, जास में क्रायो स्कॉपिक कॉंस्ते हैं मैं के लन बदीट्ट, इस बंदीट कॉंस्टेंड और अ भॉॉ। प्रेजिंग्टated अपरेशन फ्रेशन आफिंग फ्रेशन तॉ। परेशन, ट्रिंग्विक का ईंषन पॉरॉ। वन मुलाल सल्यूशन क्या यह कंसेट्ट क्लियर है एकदम बहुत क्लियर है सर एकदम क्लियर हो चुका है तो अगर हम इसको दिखाएंगे तो यह हम ऐसे बोल सकते हैं कि डिल्टा टी एफ एक्वल टू के एफ इन्टू एम ठीक है इफ एम एकोल टू वन तब हमारा के एफ जो है वही डिल्टा टी एफ के बराबर आजाता है एक बार तो एक एर में पेपर यह भी पुछा गया थे कि यूनिट बताओ ठीक हो तो मैंने लिया ही नहीं है यह यह सो यह सोचले के यूनिट भी पुछा जा सकता है ठीक है कि सर यूनि टू एम होता है अगर मैं के अफ की बात करो तो के अफोन हमारा डिल्टा टी एफ अपॉन एम ध्यान देना बच्चा डेल्टा टी अफ का मतलब है कहीं नहीं टेमपरेश्र मतलब कैल्वीन और मॉल पर केजी उपर आ गया और मोल उपर जागा तो मोल इनवर्स बन जाएग केल्वीन कीलोग्राम मोल इनवर्स यह हमारा केफ का यूनिट हो जाएगा आपके रेफरेंस के लिए बता रहो दा कि आपको पता चले चलिए अब अगला कुशन पूछ रहे है डिराइफ दे रिलेशन बिट्वीर एलिवेशन और बॉलिंग पॉइंट एंड मोलार मास्ट अब सॉल्यूट कोई दिख्कत रही कर देंगे सबसे पहले क्ली एंगे आम यापर पी नो ड drying ऐसे जानते हूए होंगे में जानते हैं तो भी लिख दो हम जानते हैं लीग सब्सक्राइब है आं मेंटें मैं ये क्वेषिन है कर दो इसके बाद यह जो कंटेपे इसटे हर आपको इसके अंदर हमारह के विन जिख और गहे तो वेयर एब इकुल टू अब लोज को पिक कॉंशन बोलते इसको इसको इसका भी डेफिनिशन आता है जैसे क्राइश को पिक बता है वैसे यह भी सेम होगा एम को बोलते हैं मोला लीटी हintéंक को बोलेंगे मुला लीटी अब जाना आगे बढ़ते हैं इसका कि एक होने वाला है तो पच्छा इसके आगे अब हम बात करेंगे इस सिर्फ मोलालिटी के बारे में इस इंस मोलाली ती क्या होती है कि pass of the solvent a salt of the solvent मतलब डबलू-1 kg के अंधर चाहिए जब डबूло' not a learning kg में चाहिए चलेगा in kg में डाउन बच्छा यह किसमें अ छाहिए जिल्वो क्ली अहोना चाहिए किलो चाहिए मतलब हम यह बोल सकते है см melting आपलू अम अमारा इंट 놓ude आपन डब्लु वन होता है जो कि kg में चाहिए एक निकर पाट से होगा हमारा एकक्षिशन नमबर तू यह होगए हमाना एकक्षिशन नमबर तू अब हम जरा आगे बढ़ेंगे और इस टो को निकालने के कोषिश करेंगे सर्य सिर्फ एंट्यू क्या होता है सो चूह रोप सिरफ एंट्यू हम कैसे निकालेंगे तो एंडिना यहां पर since जो एंट्यू ऑच्छा सब्सक्राइब आप ऑन मलार मस के आप से MW2 एपन-व जाएंगा ठीकर एंड कंसिर कर लो लिट कि अधिर मास आफ वस्वाल वेन्ट कि लिए अगर गराम लिए तो हम क्या भूलेंगे कि इसी जिच को किलोग्राम में लिए तो मास ओफ वस्वाल विए जो है वो मेरा हो जाएगा डबलु व़न अपॉन 1000 kg अगरी कर रहे हूं किल्कुल एगरी कर रहे हैं सर अब क्या करेंगे अब ये दोनों चीज़ों को पूट अब करेंगे तो सब्स्टिट्यूट दीज वैल्यू यू सब्स्टिट्यूट इस वैल्यूज इन एक्वेशन नंबर और इसमें डालने वाले मतब टू में डालने वाले सब्स्टिट्यूट इस वैली जिनी क्वेशन नंबर टू जैसे हम टू में डालेंगे हमाना जो एम है वो कुछ ऐसा बन जाएगा एंटू मतलब डबलू 2 अपान एंटू रिश्यो अब इसको हम पल्टी मारेंगे लोगर क्लास का जो अपने सिंपल मैस बढ़ा होगा वह यहां पर अप्लाय करना है कि यह कुछ ऐसा बन जाएगा पल्टी मारा तो यह बन जाएगा एक हजार इवाइड बाए डबलू ओन दिखाए दे रहे हैं यह हमारा एक्वेशन नंबर 3. यह से क्लियर एकदम यह कुंसाइट एक वेशन हो गाँ क्वेश्न हो गया ? 3 क्वेशन हो गया हमारा एक क्वेशन соб और 3 हो गया में आया समझ में कैसे हम इसमें पूट अप करेंगे वैसे हमारा अंसर बन जाएगा डिल्टा टीबी इक्वल टू एबी वैसे चाहिए एम की जग़ए पूरा थ्री वाला वन में जाने वाला है अंतर जहां जहां पे यह मोगा यहां पर दिल्टा टीब एकोल टो के बी इन्ट एम तो एम की जगपे मैं यह पूरा पूरा इंफरमेशन लाके पूठ आप कर दूँगा क्या बन जाए का बन जाए का बच्छा यह अब लू टू अपॉन एम टू इन्टू वन थाउजन अपॉन डू यह मेरा प्यारा सा इंफरमेशन जो दिख रहा है बच्छा कि हमारा बन गया है पूरा का पूरा पूरा कम्प्लीट रिलेशन देख लो जारा है यहां पर क्या बढ़ियां रिलेशन चमा कर रहे हैं वह लो कोई दिक्क्त कांसर के सीरीज है यह आपको एक बुष्टप देगी हर एक चैप्टर में आपने अपने पढ़ाई की होगी लेकिन एक होता है इंपोरेंट कोस्टन जो होते हैं या कुछ ऐसे कंसेप्स होते हैं जो मैं चाहता हूँ क्विक तरह से सीख लो मैं लेक्षर नहीं देखना चा और वहाँ पर आपने आपने मोलालेटी को सॉल करना शुरू करने शुरू किया मोल्स अपन सॉलिट अपॉन आसाफ वा सॉलिट इन केजी और इसको आपने पूटप किया आगे आपको इस तरह से आपका आंसर चला गया एंड़ इंड्यों पर पहली बार तो इस चैनल को सेशन में तब तक के लिए बाइवरीवन जय हिंद